Hello friends, welcome to Aavina knitting. आज आप लोगों के लिए एक रंग में एक बहुत ही प्यारा सा ये पैटर्न लेकर आई हूँ और इसे आप देखिएगा जेंट्स स्वेटर में या लेडीज़ स्वेटर में दोनों में ट्राई कर सकते हैं। बिल्कुल देखिए इस तरह से ब्रेड की तरह दिखाई देता है और बहुत ही प्यारा लगता है। बहुत ही आसान सा पैटर्न है। ये देखिए इसका राइट साइड है, ये रॉन्ग साइड है। तो यहाँ पर देखिएगा इस डिज़ाइन को बनाना बहुत आसान है। तो चलिए आज हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखेंगे और वीडियो शुरू करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। बराबर में बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस कर लें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर इस डिज़ाइन को बनाने के लिए इसके फंदों का हिसाब लगाते हैं। तो यहाँ हमें देखिए सेवन के मल्टीपल से फंदे लेने हैं, ये देखिएगा, और इसमें हमें थ्री फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। तो आप किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को बनाएं, सात के मल्टीपल से फंदे डालें, तीन फंदे इसमें एक्स्ट्रा रखें तो आपका डिज़ाइन बिल्कुल फिट आएगा। और चार सिलाई का बुनाई का डिज़ाइन है, चार सिलाई में कंप्लीट होगा। डिज़ाइन हमारा राइट साइड से शुरू होगा और एक रो हम इसमें रॉन्ग साइड से बेस बुनेंगे, बाकी डिज़ाइन हमारा राइट साइड से स्टार्ट होगा। और इसके लिए हमने यहाँ पर टेन नंबर की नीडल ली है और एक कलर की हमने यहाँ पर वूल ली है। तो चलिए डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने सात के मल्टीपल से फंदे लिए हैं, तीन फंदे एक्स्ट्रा रखे हैं। तो ये टोटल हमारे चौबीस फंदे हैं, ट्वेंटी फोर। आप देखिए रॉन्ग साइड से हम इसमें रो बेस बुनेंगे, यानी कि फाउंडेशन रो बुनेंगे। ये देखिएगा एक फंदा एज स्टिच का बुनेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए ध्यान से देखिएगा, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। तो यहाँ पर देखिए एज स्टिच के फंदे को छोड़ते हुए यहाँ से यहाँ तक हमारा सात फंदों का डिज़ाइन बना है। देखिए एक फंदा उल्टा, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे। तो यही सात फंदे का डिज़ाइन हम बार बार रिपीट करेंगे। देखिए एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। अब फिर से देखिए एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। अब लास्ट पे देखिए दो फंदे हैं, इसमें से हम एक फंदा डिज़ाइन को सेट करने के लिए उल्टा बुनेंगे और एक एज स्टिच का उल्टा बुनेंगे। तो यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बुन लिए। अब आ जाते हैं राइट साइड में, यहाँ से हम अपना डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। अब देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, एक फंदा हम एज स्टिच का बुनेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इस वाले फंदे को हम यहाँ से नहीं बुनेंगे, नीचे वाली रो से यहाँ से बुनेंगे इस फंदे को। देखिएगा, अब हम यहाँ पर दो फंदे उल्टे बनाएंगे। अब देखिए ये जो फंदा नज़र आ रहा है आपको, इसमें से हम यहाँ पर एक फंदे में से तीन फंदे बना लेंगे। इस तरह से करते एक बार बुनेंगे, धागे को नीडल पर लेंगे और इस फंदे में से हम तीन फंदे बनाएंगे। अगले फंदे में से भी हम इसी तरह से करेंगे, तीन फंदे बना लेंगे। देखिएगा, अब यहाँ पर फिर से देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे। तो यही सात फंदे का डिज़ाइन रिपीट करेंगे। देखिए एक फंदा एज स्टिच का छोड़ते हुए एक फंदा सीधा, दो उल्टे, दो फंदों को हमने ऐसे तीन तीन फंदे बनाए, फिर से दो फंदे उल्टे। तो यही सात फंदे का डिज़ाइन रिपीट करेंगे। देखिए फंदे को यहाँ नीचे से बुनेंगे, नीचे वाली रो से एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे। अब दो फंदों में से ऐसे करते हुए देखिए एक फंदे में से तीन बनाएंगे, फिर से एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे। फिर से देखिएगा ये वाला फंदा नीचे वाली रो से बुनेंगे, दो फंदे उल्टे। अब देखिए एक फंदे में से तीन फंदे बना लेंगे, इस वाले फंदे में से भी इसी तरह से तीन फंदे बनाएंगे। अब दो फंदे उल्टे, ये वाला फंदा फिर से यहाँ से नीचे वाली रो से बुनेंगे और एक फंदा लास्ट का एज स्टिच का बुन लेंगे। तो देखिए सिलाई कंप्लीट हो गई। उल्टी सिलाई देखिएगा, एक फंदा एज स्टिच का बुनेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे। अब धागा अपने साइड लाएंगे और ये जो हमने एक फंदे में से तीन फंदे बनाए थे इनको बगैर बुना उतारेंगे, ये वाले भी। तो ये हमने फंदे बगैर बुने उतारने हैं। अब फिर से देखिए दो फंदे सीधे बनाएंगे। तो यहाँ से यही डिज़ाइन रिपीट करेंगे। एज स्टिच के फंदे को छोड़ते हुए एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, ये छह फंदे जो हमने बनाए थे बगैर बुने उतारेंगे, दो फंदे सीधे। अब फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे और ये छह फंदे बगैर बुने उतार देंगे, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, धागा अपने साइड लाएंगे और ये छह फंदे बगैर बुने उतारेंगे। दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा और लास्ट का एज स्टिच का फंदा भी उल्टा बुनते हुए सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। आप देखिएगा सीधी सिलाई को ध्यान से देखिएगा। एक फंदा एज स्टिच का बुनेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इस फंदे को हम नीचे वाली रो से बुनेंगे, दो, अब एक फंदा हम इसमें से उल्टा बुनेंगे। अब धागा पीछे करेंगे। अब ध्यान से देखिएगा, इसको हम तीन फंदों को इधर लेकर आएंगे और इस उल्टे वाले फंदे को हम इधर लेकर जाएंगे और देखिए इस तरह से ऐसे हम तीन फंदों का एक करेंगे। ये देखिएगा, अब एक फंदा हम ये सीधा बुन लेंगे। अब फिर से देखिएगा ये वाला उल्टा फंदा हम आगे लेकर आएंगे ऐसे और इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे। अब ये जो तीन फंदे हैं इनको ऐसे सामने से देखिए, तो सॉरी बैक साइड से ऐसे हम यहाँ पर तीन फंदों का एक कर देंगे। देखिएगा इस तरह से। अब एक फंदा उल्टा बनाएंगे तो यही सात फंदे का डिज़ाइन रिपीट करेंगे। देखिए एज स्टिच के फंदे को छोड़ते हुए एक फंदा सीधा, एक उल्टा, दो फंदों को हमने ट्विस्ट किया और सीधा इस तरह से तीन फंदों का एक किया, एक फंदा सीधा, फिर से हमने दो फंदों को ट्विस्ट किया तो एक फंदा सीधा, तीन फंदों का एक किया, एक फंदा उल्टा। अब फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे। इस वाले फंदे को नीचे वाली रो से बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब ये तीन फंदों को और इस उल्टे फंदे को ट्विस्ट करेंगे। अब ऐसे यहाँ पर हम इन तीन फंदों का एक करेंगे। अब ये फंदा सीधा बुनेंगे, फिर से फंदों को ट्विस्ट करेंगे यहाँ पर देखिएगा, और ये फंदा सीधा बुनेंगे। अब ये बैक साइड से तीन फंदों का एक करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, ये फंदा नीचे वाली रो से बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, फंदों को ट्विस्ट करेंगे। ये तीन फंदे हैं, इन्हें तीन फंदों का हम देखिए एक करेंगे। अब ये वाला फंदा सीधा बुनेंगे। अब फिर से फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो ये उल्टा फंदा इधर लेकर आएंगे, देखिएगा ये तीन फंदों का एक करेंगे। अब एक फंदा उल्टा बनाएंगे, ये वाला फंदा नीचे वाली रो से बुनेंगे और लास्ट का फंदा सीधा बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए अब उल्टी सिलाई देखिएगा, देखिएगा एक फंदा एज स्टिच का उल्टा बुनेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो देखिए एज स्टिच के फंदे को छोड़ते हुए यही सात फंदे का डिज़ाइन रिपीट करेंगे। एक उल्टा, एक सीधा, चार उल्टे, एक सीधा। देखिए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे। अब एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा और लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। तो देखिए सिलाई यहाँ पर इस तरह से कंप्लीट हो गई और हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया। ये देखिएगा, अब इसी डिज़ाइन को देखिए हम कैसे फिर से रिपीट करेंगे। तो एक सिलाई मैं आपको बुनकर दिखा देती हूँ। देखिए एक फंदा सीधा बनाएंगे, देखिए दो फंदे उल्टे। अब देखिए इसी डिज़ाइन को हम कैसे रिपीट करेंगे, ध्यान से देखिएगा। एक फंदा सीधा, अब यहाँ से देखिए ये वाला फंदा हम नीचे वाली रो से बुनेंगे। अब दो फंदे उल्टे, अब धागा पीछे करेंगे, इस एक फंदे में से हम तीन फंदे बना लेंगे। फिर से एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे। अब दो फंदे उल्टे। तो यही सात फंदे का डिज़ाइन फिर से रिपीट करेंगे। ये वाला फंदा नीचे वाली रो से बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे, फिर से एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, ये वाला फंदा नीचे वाली रो से बुनेंगे, दो फंदे उल्टे। अब एक फंदे में से देखिए तीन फंदे बनाएंगे, फिर से एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे। अब ये वाला फंदा नीचे वाले रो से बुनेंगे और लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए सिलाई कंप्लीट हो गई और देखिए इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया। ये देखिएगा, और यही चार सिलाइयाँ जब हम बार बार रिपीट करेंगे तो हमारा पैटर्न देखिए इस तरह से दिखाई देगा। बहुत ही प्यारा और आसान सा बुनाई का डिज़ाइन है। इसको आप ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए thank you.